नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में है प्राचीन इतिहास के स्रोत। दोस्तों संपूर्ण इतिहास का यह भाग दूसरा है, जिसके बाद इस सीरीज के माध्यम से हम आपके लिए संपूर्ण इतिहास बहुत सरल भाषा में कंप्लीट कराएंगे। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं भारत का नामकरण के बारे में, यानी कि अपने देश का नाम भारत कैसे पड़ा, यानी कि भारत के कितने और अन्य नामों से पुकारा जाता है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे देश जो है इसको लगभग कई नामों से जाना जाता है। वह नाम है पहला भारत, सबसे प्रचलित नाम है क्या? भारत। भारत देश के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आता है इंडिया का नंबर, इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, आर्यावर्त के नाम से भी जाना जाता है, और दोस्तों यह जम्बूद्वीप और हिंदुस्तान के नाम से भी जाना जाता है। लगभग प्राय पांच नामों से अपने देश को जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि जो पांच नाम है यह नाम कैसे पड़े और यह नाम किसने दिए। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक भारत देश की। दोस्तों भारत देश का नामकरण पड़ने पर कई मान्यताएं प्रचलित में है, यानी कई मान्यताएं हैं जिस पे उल्लेख किया गया है कि देश का नाम भारत कैसे पड़ा। तो चलिए एक एक करके अपन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहली है दोस्तों यह जो भारत देश का नाम भारत है, यह एक ऋग्वैदिक काल के जन के नाम पर रखा गया था। किसके? ऋग्वैदिक काल में एक प्रमुख जन भरत के नाम पर इसका नामकरण किया गया था। ठीक है, पहला कारण ये है। इसके बाद दूसरी मान्यता है जैन संप्रदाय के जो प्रथम तीर्थक थे, क्या नाम था उनका? ऋषभ देव था। ठीक है, इनके बड़े बेटे थे एक जिनका नाम भरत था। इनका मानना है कि यह उनके नाम पर देश का नाम भारत रखा गया। ठीक है, जैन संप्रदाय के अनुसार ऋषभ देव के बड़े बेटे जिनका नाम भरत था, उनके नाम पर देश का नाम भारत रखा गया। ठीक है, इसके बाद एक और मान्यता प्रचलित है जिसमें कहा गया है कि ब्राह्मण ग्रंथ के अनुसार राजा दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र भरत के नाम पर भारत देश का नाम रखा गया। तो ठीक है दोस्तों, यह तीन मान्यताएं प्रमुख हैं जो कि सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं कि हमारे देश का नाम भारत कैसे पड़ा। इसके बाद बात करते हैं अपन इंडिया की, इंडिया नाम कैसे पड़ा। ठीक है तो दोस्तों इंडिया की बात करें तो इंडिया का नाम इंडस नदी के नाम पर रखा गया था। क्या इंडिया नाम जो है देश का वह इंडस नदी के नाम पर रखा गया था, ठीक है। और जो इंडस नदी है इसको ही संस्कृत में सिंधु नदी कहते हैं, यानी कि जो इंडिया नाम है यह किस नदी के नाम पर रखा गया? सिंधु नदी के नाम पर रखा गया, इसी को इंडस नदी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं तीसरे नंबर की आर्यवर्त। तो दोस्तों यह जो आर्यवर्त नाम है यह नाम आर्यों का निवास स्थल होने के कारण रखा गया, यानी कि जहाँ पर यह भारत देश की भूमि है यहाँ पर पहले आर्यों का निवास होता था, जिसके कारण देश का नाम आर्यवर्त पड़ा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं चौथे नंबर की, यानी कि जम्बूद्वीप की। तो जो जम्बूद्वीप जो है यह बौद्ध ग्रंथों के अनुसार नामकरण किया गया था, यानी कि बौद्ध ग्रंथ में इसका वर्णन है, ठीक है। इसके बाद अगला है पाँचवें नंबर का हिंदुस्तान। दोस्तों हिंदुस्तान नाम यह कहीं पर वर्णित नहीं है, यानी कि यह जो नाम है यह मध्यकालीन के मध्यकालीन के लेखक हैं जो उनने संबोधित किया था। जो भी अपना ग्रंथ या जो उनकी रचनाएं थी उनमें भारत देश को हिंदुस्तान कहा गया था, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं आगे और आगे चलते हैं अगले प्राचीन स्रोतों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं कि हमारे प्राचीन भारत देश में के इतिहास के अध्ययन से हम जान पाते हैं कि मानव समुदाय ने हमारे देश में प्राचीन संस्कृति सभ्यता का विकास कब और कैसे किया गया, ठीक है। तो प्राचीन इतिहास को जानने के लिए हमारे वैज्ञानिक या इतिहासकार कई प्रकार के स्रोतों का सहारा लेते हैं, ठीक है। यानी कि दोस्तों जो हमारे देश का इतिहास है इसको जानने से हम यह पता लगा पाते हैं कि हमारा पिछला जो अतीत निकल चुका है वह किस प्रकार था, वह उसका विकास कैसे हुआ, किस किस क्या क्या परेशानियाँ आई, क्या क्या नया हुआ और क्या क्या हमारी मानव या संस्कृति में प्रचलित था। तो सब कुछ हम इतिहास के माध्यम से ही जानते हैं और इसको जानने के लिए हमारे जो इतिहासकार थे उनने कई स्रोतों का सहारा लिया, तब जाकर हमें यह आ, हमारा इतिहास जान पाएंगे। तो चलिए दोस्तों उन स्रोतों को भी जान लेते हैं, ठीक है। भारत के प्राचीन इतिहास को जानने के प्रमुख स्रोतों को लगभग तीन भागों में बांटा गया है, क्योंकि तीन अलग अलग भागों में बांटा गया है। पहला है साहित्य स्रोत, दूसरा है पुरातात्विक स्रोत और तीसरा है विदेशी यात्रियों की रचनाओं का विवरण, ठीक है। सबसे पहले तो है दोस्तों सबसे प्रमुख अपने जो हिंदू साहित्य स्रोत है, यह साहित्य स्रोतों से हम इतिहास जान पाते हैं। दूसरा है पुरातत्व स्रोतों से इतिहास जान पाते हैं और तीसरा है जो विदेशी यात्री आते थे इनने अपनी रचना एवं जो भी विवरण दिए हैं राजाओं या राज्य के बारे में, इनके बारे में भी अब इनसे भी हम अपने इतिहास का पता आसानी से लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं और प्रमुख स्रोतों के बारे में भी अपन यहाँ पर जान लेते हैं बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले आप प्राचीन इतिहास के प्रमुख स्रोत, ठीक है। दोस्तों यह लगभग तीन भागों में बांटा गया है। पहला भाग है साहित्य स्रोत, दूसरा है पुरातात्विक स्रोत और तीसरा है विदेशी यात्रियों की रचना एवं विवरण, ठीक है। अब बात करते हैं नंबर एक साहित्य स्रोत के बारे में। तो दोस्तों यह लगभग दो भागों में बांटा गया है साहित्य स्रोतों को। पहला है धार्मिक साहित्य और दूसरा है लौकिक साहित्य, ठीक है। इसकी अब बात करते हैं धार्मिक साहित्य की। ये साहित्य स्रोत है दो भागों में बांटे गए। पहले भाग है धार्मिक साहित्य और दूसरा है लौकिक साहित्य। दोस्तों इसमें जो है यह धार्मिक से संबंधित है और यह लौकिक यानी कि जो एक व्यक्ति से संबंधित है, यानी कोई राजाओं की कहानियाँ जीवन में लिखी जाती थी या फिर राज्य का जो विवरण दिया जाता है इसे लौकिक साहित्य कहा जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं धार्मिक साहित्य की। तो दोस्तों यह लगभग सात आठ प्रकार के धर्म साहित्य, धार्मिक साहित्य उनको उनके नाम है। पहला है दोस्तों सबसे प्राचीन है वेद, यानी कि वेद वेदों में जो है भारत का इतिहास बहुत ही विवरण से मिलता है। इसके बाद हम जान पाते हैं पुराणों से भी अपने भारत का इतिहास जान पाते हैं। इसके बाद है दोस्तों उपनिषद, उपनिषद भी एक प्राचीन स्रोत है इतिहास जानने का। और इसके बाद है रामायण, अगला है दोस्तों महाभारत, इसके बाद अगला है अरण्यक और उसके बाद है बौद्ध ग्रंथ एवं जैन ग्रंथ। दोस्तों यह जो धर्म साहित्य है इनके बारे में हम भारत प्राचीन इतिहास का पता लगा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों साहित्य नंबर दूसरे के यानी लौकिक साहित्य। दोस्तों लौकिक साहित्य लगभग तीन प्रकार के होते हैं, यानी कि है पहला ऐतिहासिक ग्रंथ होते हैं, इसके बाद दूसरे हैं दोस्तों जीवनी ग्रंथ या जीवनी ग्रंथ दोस्तों उन्हें कहते हैं जैसे कोई राजा या व्यक्ति की जीवनी लिखी जाती है और उसमें इतिहास का विवरण मिलता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यह गल्प साहित्य भी है, यह दोस्तों गल्प साहित्य भी लौकिक साहित्य के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों दूसरे नंबर की पुरातत्व स्रोत की। तो दोस्तों यह भी लगभग चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पहला दोस्तों अभिलेख होते हैं, जो कि अभिलेख में इतिहास का वर्णन बहुत अच्छे से मिलता है। हर राजा का लगभग सभी राजा अपने अपना अभिलेख बनवाते थे। दूसरा दोस्तों स्मारक, दोस्तों ये स्मारक पर भी पुरातत्व के अंतर्गत आता है, इसमें भी इतिहास का विवरण मिलता है, ठीक है। इसके बाद अगला है मुद्रा एवं सिक्के, ठीक है, यानी जो अपना पहली इतिहास हुआ करता था उनमें जो अब राजाएं थे उन राज्य की अलग अलग मुद्राएं प्रचलित करवाते थे। कोई ने चांदी की करवाई, तांबे की करवाई, किसी ने सोने की करवाई, तो किसी ने अपने अपने राज्य में अपने अपने जो भी उनकी धन थी उसके अनुसार वह मुद्रा एवं सिक्के जारी करवाते थे, ठीक है। और दूसरा है मूर्तियाँ एवं चित्रकलाएँ हैं, ठीक है। पुरातत्व, ये लगभग चार स्रोत हैं पुरातत्व के स्रोत। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों नंबर तीन, विदेशी यात्रियों की रचनाओं एवं विवरण के बारे में। तो दोस्तों यह भी लगभग तीन प्रकार के विदेशी यात्री हैं जिसमें भारतीय इतिहास का अधिक विवरण मिलता है। पहले चीनी लेखक, दूसरे हैं अरबी लेखक और दोस्तों तीसरे हैं यूनानी या रोमन लेखक, ठीक है। लगभग तीन देश के लेखक हैं जो भारतीय इतिहास का विवरण बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं चीनी लेखकों की। तो चीनी लेखकों में प्रमुख लेखक चार लेखक हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। पहला हैंगसांग, दूसरा लेखक है सिंह और तीसरा लेखक है दोस्तों फहान और चौथा लेखक है शुंग यून। यानी कि यह चार प्रमुख लेखक हैं जो कि चीन से संबंधित है। यह दोस्तों ये इन्होंने भारतीय इतिहास को बहुत ही आसान या डीपली तरीके से विवरण दिया है जो भी इनकी रचनाएं थी। दोस्तों इन सभी का एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बन जाएगा जिसमें विदेशी यात्रियों की रचनाओं का उल्लेख किया जाएगा, यानी कि जो भी लेखक है उनकी सभी रचनाओं का उल्लेख उस वीडियो में आपको मिल जाएगा, यानी कि आपके अपकमिंग वीडियो में यह सब कुछ मिल जाएगा। दोस्तों यह आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चीज़ के माध्यम से बहुत ही आसान तरीके से संपूर्ण इतिहास का सिलेबस कवर किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अपन बात करते हैं अरबी लेखक की। दोस्तों अरबी लेखक, यह दो अरबी लेखक होते हैं, आते हैं, प्रथम है तारानाथ और दूसरे हैं अल बरूनी। ये दो प्रमुख अरबी लेखक हैं जिसमें जिन्होंने भारतीय इतिहास का विवरण किया है अपने ग्रंथों में। अब बात करते हैं दोस्तों यूनानी लेखकों की। तो दोस्तों यूनानी लेखक तो बहुत सारे हैं जिन्होंने प्राचीन इतिहास यानी कि भारत के प्राचीन इतिहास का विवरण किया है अपने ग्रंथों में, ठीक है। एक एक करके उनके नाम जान लेते हैं। पहला नाम है डायोसियस, ठीक है। दूसरा नाम है हेरोडोटस। दोस्तों ये हेरोडोटस को इतिहास का पितामह या इतिहास का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों तीसरे हैं टेसियस, चौथे हैं दोस्तों नर्याकस। दोस्तों नर्याकस यह इतिहासकार हैं जो कि सिकंदर के साथ भारत आया था, ठीक है। इसके बाद अगले हैं दोस्तों मेगस्थनीज। दोस्तों इसके बाद है टाममी और आखिरी है दोस्तों यहाँ पर डायमेकस। दोस्तों यह लगभग छः से सात लेखक हैं जो यूनानी रोमन लेखक हैं। इन्होंने भारतीय इतिहास को बहुत ही शानदार तरीके से अपने ग्रंथों में विवरण दिया है। तो दोस्तों यह इन सभी यूनानी लेखक का यह भी एक वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा जिनमें इन सभी लेखकों की रचनाओं के बारे में जानकारी आपको बहुत ही आसान तरीके से दी जाएगी। तो दोस्तों आज का यह वीडियो अब यहीं पर होता है समाप्त। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।